पटना के फटुआ थाना एनस 30 के पास बीती राथ अपरादियों ने हथियार के बल पर कई गाड़ियों से लूट पाट की और लूट पाट को अंजाम देने के बाद सभी अपरादी फरार हो गए गटना के बाद पिडितों ने बीती रात फटुआ थाने पहुच को शिकायत दर्ज कराने की कोशिस की पर आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि पुलीस सोई थी और लगतार पिडितों के द्वारावाज देने के बाद भी थाना का एक भी पदादिकारी या पुलीस सामने नहीं आई क्योंकि पुलीस सोई हुई थी इस पुलीस के जरिये बिहार और पटना में अप रादियों से मुकाबला किया जा रहा है आप वीडियो में देखिए कि कैसे फतुवा थाना के गेट पर पिडित चिला रहे हैं लेकिन थाने का गेट तक नहीं खुल रहा है पिडित योक लागतार जान बचाने की गुहार लगाते रहे चिलाते रहे लेकिन एक भी पुलीस कर्मी नज़र नहीं आया पिडित योकों ने एक वीडियो बना कर भेजा है इस वीडियो में देखिए कि पब्लिक को मदद करने का दावा करने वाली पुलीस कैसे खराटे लेकर सो रही है और पिडित परिशान है यह देखो यह फतुआ थाना है हम लोग चिला चिला के ठक चुके यहां कोई आदमी नहीं है कहा गए सर्जे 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 यह देखिए यह फतुआ थाना है हम लोग के सेवा के लिए दाम एक नंबर थाना अभी हम लोग को फाइरिंग किया गया तीन गारी का चोड़ी हो प्लस फारींग किया गया तेन गारी को लूटा गया को फारींग किया इन का क्या चोड़ी हुआ क्या चोड़ी हुआ आपका हमारा मोबाइल गया तीन अजार रुपया गया आज पहला दिन नोकरी पर आये थे आज सारा माधर चोद लेके चला गया और यहां देखिए थाने वाले यह थाने है अराम से सो रहे हैं सेवा के लिए कोई नहीं है का गए सर् पूछा जाए यह थाना यह फतुहा थाना यह दख लिए क्या हम लोग का सेवा करेंगे यह जो खुद ऐसा सोड़ा है निन के चैन के निन तुक्षा जाए बोल्यों हाथ तीन है रुप तीन सो रुप यह लिया और क्या हुआ हम मुआ सेगे हैं निन जाव मेत क्या है के टने आदमी थे हैं चार आदमी इतना हमारे गारी missılar के पास आया चार आदिमिलेंट के ँखर अहरत का तो मेरा मुआ नहीं की दा भी कि अब बीचसा शुरुब्ट days यह देख लेख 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 चलो हम लोग इतना आजमी मिल के आज से कंप्लेंड करने के लिए